ओम शांति। आज 11 अगस्त 1988 बाप दादा के अव्यक्त रूप के चले हुए मधुर महावाक्य, जिनका विषय है सफलता का चुंबक मिलना और मोल्ड होना। आइए इस पर अब हम मनन और चिंतन करें। अपनी सेवाधारी स्नेही बच्चों को स्नेह का रिटर्न देने बाप दादा बच्चों की महफिल में पधारे तथा महावाक्य उच्चारण किए। सबका स्नेह स्नेह के सागर में समा गया। ऐसे ही सदा स्नेह में समाये हुए औरों को भी स्नेह का अनुभव कराते चलो।
आप देखिए, बाबा ने कितना स्पष्ट कहा है कि हम स्नेही बच्चे हैं, भगवान स्नेह का सागर है, कहते ही हैं तू प्यार का सागर है, और हमारा स्नेह स्नेह से स्नेह मिलता है, बाबा के सागर स्नेह के सागर में समा गया। इसको भक्ति मार्ग में और ढंग से ले लिया गया। वो कहते हैं आत्मा परमात्मा में लीन हो गई। अगर आत्मा परमात्मा में लीन हो जाए, आत्माएं, परमात्मा तो एक ही है, तो आत्मा को तो अस्तित्व भी खत्म हो जाए, लेकिन आत्माएं अनादि अविनाशी हैं। इसलिए समाने का अर्थ ये नहीं है कि अपना अस्तित्व उसमें लीन कर दिया। जैसे कोई कहे कि नदी सागर में समा गई तो नदी का अस्तित्व तो खत्म हो जाता। अब गंगा सागर में समा जाए तो उसके बाद गंगा तो नहीं रहती, लेकिन यहाँ बाबा ने कहा आपका स्नेह समाया।
हम्म।
तो जैसे लव लीन कहते हैं ना, तो लव इंग्लिश में स्नेह को भी कहते हैं कि हमारा प्यार से हम खो गए, जैसे समा गए उस पर।
मतलब सम, स्नेह स्नेह के सागर में समा गया माना आप उस स्नेह में खो गए,
हाँ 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 हाँ, यानी उसकी अनुभूति में चले गए, अपना अस्तित्व भूल गए, यानी बॉडी को भूल गए।
भूल गए।
फॉर इंस्टेंस, जैसे आशिक माशूक होते हैं तो वो काम करते हुए भी उनको याद रहता है, तो काम करते रहते हैं, लेकिन स्नेह उनका एक दिल का होता है।
बाप दादा सर्व बच्चों के विचार समान मिलने का सम्मिलन देख हर्षित हो रहे हैं।
हाँ। हाँ, समानता विचारों की।
हाँ,
अब बाबा कहते हैं जैसे स्नेह में समान हो गए तो एक प्रकार की समानता अनेक प्रकार की समानता को लाती है। तो यूनिटी जिसको कहते हैं, है ना, united we stand, divided we fall. तो हमारी यूनिटी का आधार है परमात्मा, एक परमात्मा, हम उनकी संतान। तो जैसे हम सबका परमात्मा से स्नेह है, बाबा कैसे, इसलिए आप हम एक मत हैं, यानी हमारे विचारों में जो समानता आई, बच्चे हैं आपस में किसी चीज़ पर विचार विमर्श करते हैं, हाँ, तो वो समानता है, यानी यूनैनिमस जिसको कहते हैं हर चीज़।
मीटिंग हुई है,
तो वो बाबा कहते हैं, उसको देखकर भी बाबा हर्षित होते हैं।
उड़ते आने वालों को सदा उड़ती कला के वरदान स्वतः प्राप्त होते रहेंगे।
हाँ, हाँ, हाँ,
बाप दादा सर्व आए हुए बच्चों के उमंग उत्साह को देख सभी बच्चों पर स्नेह के फूलों की वर्षा कर रहे हैं।
हाँ, हम्म, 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 हाँ, दुनिया में तो स्थूल पुष्प वर्षा करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं स्नेह के पुष्पों की वर्षा, हाँ, फूलों की। जैसे कई कहते हैं ना, कोई व्यक्ति बोलता है तो उसके मुख से जैसे फूल झड़ते हैं, कितना ठंड दूसरे को पड़ जाती, शीतल हो जाता व्यक्ति। तो बाबा कहते हैं, बाबा ऐसे बच्चों के स्नेह को देखकर, उनकी एक समानता को देखकर, मत को देखकर फूलों की वर्षा कर रहे हैं।
संकल्प समान मिलन और आगे संस्कार बाप समान मिलन, ये मिलन ही बाप का मिलन है।
हाँ, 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 जो कहते हैं ना परमात्मा से मिलना, तो जैसे मैंने पहले कहा, मिलने का ये मतलब नहीं कि उसमें लीन हो जाना, लेकिन मिल मिलान करना जिसको कहते हैं।
हम्म,
तो इसलिए बाबा ने कहा संकल्पों का आपस में समान मिलन, फिर संस्कारों का आपस में मिलन से ये बाप से मिलन हो जाता है।
हम्म,
हमारे संस्कार दैवी हो जाएं, ईश्वरी श्रीमत के अनुसार हो जाएं, तो वही परमात्मा से मिलन, इसी को मिलन मेला कहते हैं।
हम्म, हम्म। यही बाप समान बनना है।
हाँ,
संकल्प मिलन, संस्कार मिलन, मिलना ही निर्माण बन निमित्त बनना है।
हाँ, हम्म, हम्म। अब बाबा कहते हैं संकल्पों का मिलना, संस्कारों की समानता, यही निमित्त की भावना देता है।
हम्म,
क्योंकि अगर बीच में मैं आ गई तो इस तो, तो संस्कार मिलन हुआ नहीं है ना।
तो संस्कार मिलन नहीं होगा।
बाबा ने बताया हुआ है कि मैं से
हम्म,
चार बातें पैदा होती हैं, मायूसी, मगरूरी, मुरझाइश और मतभेद। क्योंकि जो ही एक में मैं आई तो मतभेद हो गया, तो एक मत तो नहीं हुए ना। तब बाबा कहते हैं कि यही निर्माणता की निशानी और निमित्त की। बाबा हमेशा कहते हैं निमित्त ही निर्माण कर सकता है।
हम्म,
जो निमित्त भाव से चलता है कि मैं इंस्ट्रूमेंट हूँ, वो करावन हार है, मैं करणहार हूँ, तो सारे करणहार एक समान होंगे तो निर्माण भाव आएगा। निर्माण का मतलब निर्माण मैंने नया बनाना को भी कहते हैं, बनाने को भी कहते हैं ना। तो गोवर्धन पर्वत जो भगवान ने उठवाया, कहावत है, गोवर्धन पर्वत का मतलब क्या? हरकुलियन टास्क, पहाड़ जैसा काम। पहाड़ को उठवा दिया उंगली से, हर एक की उंगली लगवाई तो उंगलियां समानता की उंगली लगाई ना। तो भगवान कहता है यही मिलन है और यही निर्माण करेगा।
बाबा बोले,
हम्म,
सेवा समीप आ रहे हो, आ ही जाएंगे।
हाँ,
सेवा की सफलता की निशानी देख हर्षित हो रहे हैं।
हम्म,
स्नेह मिलन में आए हो, सदा स्नेही बन, स्नेह की लहर विश्व में फैलाने के लिए।
अब जैसे जिसको कहते हैं ना स्नेह मिलन, ये एक होता है मीटिंग करना, कॉन्फ्रेंस करना, सेमिनार करना, डिबेट करना, एक है स्नेह मिलन। अब स्नेह मिलन का मतलब कि ये मिलन आपस में स्नेह की लेन देन करने का है, इसमें किसी प्रकार का मतभेद की बात ही नहीं। सभी स्नेही आके स्नेह मिलन करते हैं। दुनिया में भी आप देखते हैं जब कोई खुशी का मौका होता है तो सब लोग जो हैं एक समान हो जाते हैं। होली का बाबा मिसाल देता है, होली के दिन क्या करते हैं? मिलन करते हैं, रंग एक दूसरे पर डालते हैं और उसमें कोई छोटा बड़ा नहीं देखते।
हम्म, मंगल मिलन बोल।
बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जाएंगे तो वर्कर और मैनेजर सब एक दूसरे पर रंग डाल रहे होंगे। समानता की निशानी कि हम बेसिकली तो इंसान है ना। ये भगवान कहता है कि ये जो स्नेह मिलन है यही मिलन है।
तो बाबा कहते हैं, स्नेह मिलन में आए हो, सदा स्नेही बन, स्नेह की लहर विश्व में फैलाने के लिए।
हाँ,
लेकिन हर बात में चैरिटी बिगिंस एट होम, पहले स्व है अपना सबसे प्यारा होम,
हम्म,
तो पहले स्व से, फिर ब्राह्मण परिवार से, फिर विश्व से।
हाँ, यानी चैरिटी बिगिंस एट होम है ना, तो बाबा कहता है सो हो गया, तो हमारा होम क्या हुआ? सबसे प्यारा सो हुआ ना कि मैं आत्मा और मेरा शरीर।
स्व।
तो हमारे आत्मा के स्नेह में शरीर काम करे। आत्मा की इच्छा होते ही शरीर की कोई भी इंद्रियां स्थूल हो, मन हो, बुद्धि हो, संस्कार हो, वह सहयोगी बन जाए, तो स्नेह हो गया अपने में। फिर बाबा कहता है परिवार और फिर विश्व। नंबर वार चलता है तो charity begins begins at home.
हर संकल्प से स्नेह,
हाँ,
निस्वार्थ सच्चा स्नेह,
हम्म,
दिल का स्नेह, हर संकल्प में सहानुभूति, हर संकल्प में रहम दिल, दातापन की नेचुरल नेचर बन जाए, ये है स्नेह मिलन, संकल्प मिलन, विचार मिलन, संस्कार मिलन।
हम्म। देखिए कितनी बाबा ने एनालिसिस करके बिल्कुल छंदी छेद करके हमें आसानी से बताया। ये स्नेह मिलन कहते किसको?
सर्व के सहयोग के कार्य के पहले सदा सर्वश्रेष्ठ ब्राह्मण आत्माओं का सहयोग विश्व को सहयोगी सहज और स्वतः बना ही लेता है।
हम्म। अब बाबा ने कहा कि होम मैंने कि अपना परिवार, ब्राह्मण परिवार, और जहाँ स्नेह होगा वह सहानुभूति होगी।
हम्म,
आप किसी कार्य को करते हैं, अगर उसमें सहानुभूति है, सिंपैथी है, तो स्नेह की निशानी है।
हम्म,
अगर आप ड्यूटी समझ के करते हैं तो फिर वो स्नेह, उसमें स्नेह का एलिमेंट नहीं आता। कई लोग कहते हैं ना आके कि ब्रह्मा कुमारी में आते हैं, आपका भोजन बहुत अच्छा है, आप इसमें क्या डालते हैं, है ना। दुनिया में बड़े-बड़े लोग अनेक प्रकार के व्यंजनों का स्थान स्थान पे टेस्ट करने वाले आके कहते हैं आपका भोजन बहुत अच्छा है, आप इसमें क्या डालते हैं? तो हमारे किचन वाले क्या कहते हैं, हम स्नेह डालते हैं। ये जो स्नेह है, स्नेह से बनाना, दूसरे तो ड्यूटी करके बनाते हैं, हैं? आप होटल वाला किसी के लिए भोजन बनाता है और परिवार वाला किसी लिए बनाता है, कितना फ़र्क होता है। मेरी आंखें बंद कर दें और मेरी माता की बनी हुई रोटी मैं फ़ौरन कह दूंगा उसकी बनी हुई है, क्योंकि उसमें स्नेह है, फीलिंग आएगी। इसलिए भगवान कहता है कि स्नेह का एलिमेंट जोड़ता है। और रावण क्या करता है, फूट डालना। अच्छा भला सुखी परिवार चल रहा होगा, कोई ऐसा शनि ग्रह आ जाएगा है, जो दोनों के अंदर फूट डाल के सारे का सारा जो है हेल बना दे, हाँ, मतलब स्वर्ग जैसे जीवन को हेल बना देगा।
शांति लेना।
तो आज दुनिया में यही है, सब कुछ है, स्नेह नहीं है।
सर्व के सहयोग के कार्य के पहले सदा सर्वश्रेष्ठ ब्राह्मण आत्माओं का सहयोग विश्व को सहयोगी, सहज और स्वतः बना लेता है।
हाँ, शायद ये हमारा एक प्रोजेक्ट चला था, सर्व के सहयोग से सुखमय संसार, उसी की मीटिंग में आए हुए ये भाई बहन हैं, क्योंकि बाबा ने दो बार इसमें सर्व के सहयोग का जिक्र किया।
इसलिए सफलता समीप आ रही है।
हम्म,
मिलना और मुड़ना अर्थात मोल्ड होना, यही सफलता का चुंबक है। बहुत सहज इस चुंबक के आगे सर्व आत्माएं आकर्षित हो आई की आई।
इसमें मोल्ड होने की अब बाबा ने जो बात की, झुकना, एडजस्ट करना जिसको लोग कहते हैं, तो मोल्ड होने वाला अगर सारे संगठन में उसको कायम रखना है, उसको मजबूत रखना है, तो मोल्ड होने की पावर बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि संगठन में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहते हैं, तो सबको बचाने के लिए हर व्यक्ति को अपने आप को थोड़ा बहुत मोल्ड होना पड़ता है। तो भगवान कहता है मोल्डिंग वैसे भी कहा जाता है जो रियल गोल्ड होता है, असली सोना प्योर, वो बहुत नरम होता है, और वो मोल्ड, उस गोल्ड की निशानी है मोल्ड। लेकिन भगवान कहता है जब उससे कोई जेवर बनाते हैं तो थोड़ा सा उसमें अलॉय, चाहे वो चांदी का शुरू करते हैं मिलाना थोड़ा सा, तब वो उसकी मोल्डिंग पावर कम होती है। तो बाबा कहता है आपका शरीर है, ये मिलावट है, अगर शरीर भी मोल्ड हो जाए आत्मा के साथ साथ, शरीर मैंने एक तो वो सर्कस में करते हैं ना, वो नहीं, यानी शरीर की इंद्रियां कॉपरेट करें, तो भगवान कहता है आत्मा और शरीर जहाँ इकट्ठे मिलके चलते स्वर्ग है।
आत्मा भी सतो प्रधान, शरीर भी सतो प्रधान। अगर आत्मा सतो प्रधान है, शरीर तमो प्रधान है या सतो प्रधान नहीं है, तो दुनिया के अंदर परफेक्शन नहीं आ सकता।
मीटिंग के बच्चों को भी बाप दादा स्नेह की मुबारक दे रहे हैं। समीप हैं, सदा समीप रहेंगे। न सिर्फ बाप के लेकिन आपस में भी समीपता का विजन बाप दादा को दिखाया।
हाँ।
विश्व को विजन दिखाने के पहले बाप दादा ने देखा।
हाँ।
आने वाले आप सर्व बच्चों के एक्शन को देख क्या एक्शन करना है, होना है, वह सहज ही समझ जाएंगे।
हम्म,
आपका एक्शन ही एक्शन प्लान है।
हम्म।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि दुनिया में जब भी कोई कॉन्फ्रेंस करते हैं, कोई मीटिंग करते हैं, उसके बाद उसका जो सार निकलता है उसको वो एक्शन प्लान के रूप में बनाते हैं कि ये जो हमने डिस्कशन किया या मीटिंग के इससे जो तत्व निकला उससे हम आगे क्या करेंगे। तो हर मीटिंग के एंड में एक एक्शन प्लान, रेजोल्यूशन पास करते हैं, एक्शन प्लान। तो बाबा ने कहा कि दुनिया को तो आपने विजन दिखाना है, एक्शन प्लान बताना है, लेकिन आपका वो विजन जो है नई दुनिया का, सुखमय संसार का, बाबा ने पहले उसको प्रीव्यू किया, जैसे उसको देखा, और बाबा ने कहा आपका एक्शन ही एक्शन प्लान है। एक्शन प्लान आगे के लिए नहीं है, एक्शन ही बताएगा एक्शन प्लान क्या है। क्योंकि हमारे कुछ फंडामेंटल जो बाबा कहते हैं मौलिक मूल प्रिंसिपल्स है ना, जैसे पहला हमारा प्रिंसिपल है परमात्मा एक है। अब ये परमात्मा एक दुनिया वाले भी कहते हैं, लेकिन उनका भाव क्या होता है, वो तो कहते थे आत्मा ही परमात्मा है, है जी, ये सब जगह परमात्मा है, तो फिर तो एक नहीं रहा ना। तो इसलिए बाबा कहता है कि ये जो है एक परमात्मा है, बाकी महात्माएं होंगे, देवता होंगे, वैज्ञानिक होंगे। तो ये हमारा मौलिक प्रिंसिपल है। पवित्रता, ये निर्विकारिता, यानी बॉडी कॉन्शियस से परे रहना, ये हमारा दूसरा प्रिंसिपल है। तो एक्शन में आते हैं तो लोगों को आप ही पता लग जाता है कि इनके सुख का, शांति का, न्यारेपन का, है, सार्वजनिक स्नेह का आधार क्या है। अगर हम सार्वजनिक स्नेह करना चाहते हैं तो हमको निष्पक्ष और निष्काम होना, निस्वार्थ होना पड़ेगा। तो अगर ज़रा सा स्वार्थ आ गया तो वे वैश्विक नहीं हो सकता।
प्लान सब अच्छे बनाए।
हाँ,
और भी जैसे ये कार्य आरंभ होते बाप दादा का विशेष इशारा वर्गीकरण को तैयार करने का था और अब भी है।
हम्म, हाँ, हम्म,
तो ऐसा लक्ष्य ज़रूर रखो कि इस महान कार्य में कोई भी वर्ग रह नहीं जाए।
हाँ। अब बाबा ने देखो कि कितने दुनिया भी, सारी दुनिया को जो विजन हमने देना है उसका मॉडल कैसे शुरू किया। तो बाबा ने कहा कि वर्गीकरण बनाओ। वर्गीकरण जैसे गुलदस्ता होता है, तो वर्गीकरण में क्या होता है, एक एक वर्ग का एक भी आ जाए, मान लो एक डॉक्टर आ जाए, एक इंजीनियर आ जाए, एक बैरिस्टर आ जाए, एक एजुकेशनिस्ट आ जाए, एक साइंटिस्ट आ जाए, एक धर्म नेता आ जाए, तो उसमें टोटल विश्व का एक रिप्रेजेंटेटिव तो आ गया ना। तो जैसे वो नोहाज आर्क दिखाते हैं तो उसमें एक एक चीज़ सब रख ली गई थी, हैं, ताकि वो बची रहे। तो भगवान ने यहाँ से शुरू किया, इस प्रोग्राम से बाबा ने खास शुरू किया था कि वर्गीकरण बनाओ, और आपके प्रोग्राम में सैंपल तौर पे जितने हो सकें, लेकिन कम से कम एक एक वर्ग का एक एक ज़रूर आए। और उसका बाबा ने इस मुरली में बताया है कि आपका आना, जितने इस मीटिंग में आए हैं, वो इटसेल्फ सारी दुनिया को रिप्रेजेंट कर रहा है कि हर एक प्रांत के आए हैं, विश्व के हर एक देशों से आए हैं। तो उसको बाबा ने कहा ऐसे ही आप अपने प्रोग्राम में लाओ।
चाहे समय प्रमाण ज़्यादा नहीं कर सकते हो, लेकिन प्रयत्न व लक्ष्य ये ज़रूर रखो कि सैंपल ज़रूर तैयार हों, बाकी आगे इसी कार्य को और बढ़ाते रहेंगे।
हाँ, हाँ,
तो समय प्रमाण करते रहना, लेकिन समाप्ति को समीप लाने के लिए सर्व का सहयोग चाहिए।
इसमें भी सर्व का सहयोग आ जाता है, हर प्रकार का सहयोग करेगा, बच्चा भी करेगा, युवा भी करेगा, युगल भी करेगा, वृद्ध भी करेगा। तो सैंपल तो आ गया ना। कोई ऐसी चीज़ जो सिर्फ बच्चों के लिए हो तो बाकियों के लिए तो नहीं होगी, तो सर्व के लिए।
लेकिन इतनी सारी दुनिया की आत्माओं को तो एक समय पर संपर्क में नहीं ला सकते, इसलिए आप फलक से कह सको कि हमने सर्व आत्माओं को सर्व वर्ग के आधार से सहयोगी बनाया है।
हाँ, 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 देखो ना,
तो ये लक्ष्य सर्व के कारण को पूरा कर देता है।
हम्म,
कोई भी वर्ग का उलहना नहीं रह जाए कि हमें तो पता ही नहीं क्या कर रहे हो, बीज डालो।
हम्म। अब देखो ना कि बाबा कहता है कि जब भारतवासी ही बाबा के बच्चे बनते थे तो बाबा सर्व आत्माओं का पिता का टाइटल नहीं रहता था। पहले तो सिंधी लोग बाबा के बच्चे बने तो कहते ये सिंधियों की संस्था है। फिर धीरे धीरे भारत के बने तो फिर भी भारतवासियों की कहलाएगी। हैं, गीता का भगवान लोग समझते हैं कृष्ण के कारण भारतवासियों का है, लेकिन गीता का भगवान परमात्मा है। तो सब देशों के लोग, जब बाबा ने कहा कि क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, मुस्लिम, जैनी, सारे काले गोरे, तो वो तुमने मुझे टाइटल दिलवाया है सर्वात्माओं का पिता है, तो रिप्रेजेंटेटिव ना। ऐसे ये वर्गीकरण।
तो बाबा कहते बीज डालो, बाकी वृद्धि जैसा समय मिले जैसे कर सको वैसे करो, इसमें भारी नहीं होना कैसे करे कितना करे, जितना होना है उतना हो ही जाएगा, जितना किया उतना ही सफलता के समीप आए।
हाँ। हाँ। हम्म, हाँ। हाँ।
सैंपल तो तैयार कर सकते हो ना।
हाँ।
बाकी जो इंडियन गवर्नमेंट को समीप लाने का श्रेष्ठ संकल्प लाया है वो समय सर्व की बुद्धियों को समीप ला रहा है।
हाँ। देखो अब बाबा ने कहा, देखो कितनी गहरी बात है। बाबा कहते हैं सर्व का सहयोग, हर एक की उंगली चाहिए। मान लो ये ज़रूरी नहीं है कि सारे कार्य में रत हों। जैसे बारात होती है तो बारात क्या सिद्ध करती है? बारात में सारे रिलेटिव होते हैं, एक एक रिप्रेजेंटेटिव होता है एक एक परिवार का। इसका मतलब सबके सहयोग से ये कार्य हो रहा है, तो उसमें बरकत भी रहती है, आशीर्वाद भी रहता है, सफलता भी रहती है। अगर एक व्यक्ति बारात में जाने से रूठ जाए, मान लो बारात तैयार है और मामा जी रूठ जाएं कि हमने मैं नहीं जाऊंगा, तो सब उसको कितना मनाने लगते हैं कि भाई मामा जी नहीं जाएंगे तो बारात कंप्लीट ही नहीं है। दुनिया में ऐसे होता है। तो बाबा कहता है आपके परिवार के चाहे किचन वाला है चाहे पहरे वाला है, रौनक आ जाती है कि बहुत बड़ा प्रोग्राम चल रहा है, देखो विदेशी आ रहे हैं, हर एक का चेहरा है वही पहरे वाला, वही बगीचे वाला, वही किचन वाला, रौनक कितनी आ जाती है। अगर कह दो कि इस प्रोग्राम में कोई वीआईपी राष्ट्रपति आ रहा है तो और भी रौनक आ जाती है। तो ये बात तो है ना।
इसलिए सर्व ब्राह्मण आत्माएं इस विशेष कार्य के अर्थ आरंभ से अंत तक विशेष शुद्ध संकल्प सफलता होनी ही है।
हाँ।
इस शुद्ध संकल्प से और बाप समान वाइब्रेशन बनाने मिलाने से विजय के निश्चय की दृढ़ता से आगे बढ़ते चलो।
अब देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बाबा कह रहा है, इसमें ये भी किया गया था, इतना बड़ा कार्य हो रहा है, इतना शुभ कार्य हो रहा है, भारत में हो रहा है, तो भारत सरकार के प्रतिनिधियों को भी इसमें आना चाहिए। अब तो वो दिन काफ़ी दूर हो गए, कितने सारे भारत सरकार के प्रतिनिधि, मेरा ख्याल है कि सारी दुनिया की किसी भी ऐसी कोई संस्था नहीं होगी जिसमें इतने भारत सरकार के प्रतिनिधि, वर्गों के प्रतिनिधि, धर्मों के प्रतिनिधि आए हों। लेकिन वो शुरुआत है। उस वक्त बाबा कह रहे हैं कि भारत सरकार के प्रतिनिधि को नज़दीक लाने लक्ष्य तो लिया है, तो मन से, कि पहले मन से वो नरम होंगे, तब आपकी अप्रिशिएशन करेंगे, आप कार्य क्या कर रहे हैं, उनका ध्यान खींचेगा। और धीरे धीरे फिर तब बाबा ने कहा सारे प्रोग्राम के अंदर हर एक को ये खास उनको आह्वान करना।
लेकिन जब कोई बड़ा कार्य किया जाता है तो पहले जैसे स्थूल में देखा है, कोई भी बोझ उठाएंगे तो क्या करते हैं, सब मिलकर उंगली देते हैं, एक दो को हिम्मत उल्लास बढ़ाने के बोल बोलते हैं।
हाँ। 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 हाँ।
देखा है ना, ऐसे निमित्त कोई भी बनता है।
जैसे लेबर भी हईशा हईशा करती है ना, तो हिम्मत से बोझ उठाती है।
हम्म।
हाँ।
लेकिन सदा इस विशेष कार्य के लिए सर्व के स्नेह, सर्व के सहयोग, सर्व के शक्ति के उमंग उत्साह के वाइब्रेशन कुंभकर्ण को नींद से जगाएंगे।
हाँ। हाँ।
ये अटेंशन जरूरी है इस विशेष कार्य के ऊपर।
बाबा ने जो कुंभकर्ण कहा है, क्योंकि कुंभकर्ण जो सोया रहता था उसके अंदर भी कोई निश्चय होगा ना, तो हर एक मान लो किसी को अपने पद का नशा है, अपनी पोस्ट का नशा है, किसी को धन का नशा है, किसी को अपनी विशेषता का नशा है, किसी को अपनी जवानी का नशा है, किसी को अपनी सुंदरता का नशा है, किसी कला का नशा है, वो उसको नींद में सुला देता, वो फिर टोटल होलिस्टिक परवाह नहीं करता।
हम्म, हम्म,
तो इसलिए बाबा कहता है कि जो पदाधिकारी होते हैं, अब पदाधिकारी क्यों जाएंगे, उनके पास तो लोग आते हैं। तो तब बाबा कहता है कि मन से वो जब मोल्ड होंगे, मन से झुकेंगे, मन से उस चीज़ की वैल्यू करेंगे तो आएंगे।
हम्म। इसके बीच में थोड़ा भी अगर अंतर पड़ता है तो सफलता के अंतर लाने में निमित्त बन जाता है।
हाँ। हाँ।
इसलिए बाप दादा आ, सभी बच्चों के हिम्मत का आवाज़ सुन उसी समय हर्षित हो रहे थे और ख़ास संगठन के स्नेह के कारण स्नेह का रिटर्न देने के लिए आए हैं।
हाँ। हम्म।
बहुत अच्छे हो और अच्छे ते अच्छे अनेक बार बने हो और बने हुए हो।
हम्म।
इसलिए डबल विदेशी बच्चों के दूर से एवर रेडी वन उड़ने के निमित्त बाप दादा विशेष बच्चों को हृदय का हार बनाए समाते हैं।
हाँ। हाँ।
अच्छा, कुमारियां तो हैं ही कन्हैया की।
हम्म।
बस एक शब्द याद रखना, सब में एक एक मत, एक रस, एक बाप।
हाँ।
भारत के बच्चों को भी बाप दादा दिल से मुबारक दे रहे हैं।
हम्म।
जैसा लक्ष्य रखा है वैसे लक्षण प्रैक्टिकल में लाया।
हम्म।
समझा, किसको कहें किसको ना कहें, सबको कहते हैं।
हम्म।
दादी को जो निमित्त बनते हैं उनको ख्याल तो रहता ही है, यही सहानुभूति की निशानी है।
हम्म। हम्म।
अच्छा,
ख्याल रहना, किसी चीज़ में कंसर्न रखना, यही सहानुभूति की निशानी है।
हम्म,
भारत की कोई, कोई भी खेल की टीम खेलती है वर्ल्ड में जाके, तो सारे भारतवासियों का क्या होता है, कंसर्न होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो जो जो खिलाड़ी उनका खेल रहा होता है उसके साथ सारे देश की सहानुभूति होती है, वो भी उसी शक्ति से और उसी कॉन्शियसनेस से खेलता है।
हम्म
तो फिर जब जीतता है तो कहता है मेरी जीत देश को मिले मिली है।
हम्म। सबकी बुद्धि बहुत अच्छी चल रही है और एक दो के समीप आ रहे हो ना, इसलिए सफलता अति समीप है। समीपता सफलता को समीप लाएगी।
हाँ।
थक तो नहीं गए हो, बहुत काम मिल गया है, लेकिन आधा काम तो बाप करता है।
हाँ। हाँ, कहते हैं ना, नथिंग सक्सीड्स लाइक सक्सेस।
हम्म
जितनी सफलता मिलती जाती है उतना उत्साह बढ़ता जाता है।
हम्म हम्म
कई लोग कहते हैं असफलता का कारण क्या है?
हम्म
असफलता का कारण हारना है।
हम्म।
आप किस कोई व्यक्ति किसी चीज़ में सफल ना हो तो उसके अंदर एक एक प्रकार की मायूसी आ जाती है, वो डिसहार्टन हो जाता है, और सफलता होती जाए तो आगे से आगे बढ़ता जाता है।
ये थी प्यारे बाबा की आज की मुरली। मुरली में बाबा ने जो हम बच्चों को स्नेह रूपी चुंबक कहा, वो स्नेह रूपी चुंबक ही बाबा के गले का हार बनाएगा और हम लोगों को समीप लाएगा, और समीपता से ही सहयोग होगा, सहयोग से ही सर्व सुखमय संसार बनेगा। ओम शांति।